मनुष्य के जीवन में यदि कोई अंतिम सत्य है वह इस नश्वर जगत से मुक्ति पाना, जिसे हम निधन या स्वर्गवास भी कहते हैं। और स्वर्गवास के बाद मृतक के पार्थिव पर परिजनों द्वारा अंतिम संस्कार कर दुखद मन से मुक्त आत्मा और उसके पार्थिव शरीर को अंतिम विदाई दी जाती है।
जिसके लिए सुविधाएं उपलब्ध कराना स्थानिक प्रशासन की जवाबदेही होती है। सामने नगर प्रशासन अपनी इस महत्वपूर्ण जवाबदेही से पल्ला झाड़ती नजर आ रही है। ऐसा ही मामला शहर के मुख्य शमशान घाट राम गणेश गडकरी शमशान भूमि पर उजागर हो रहा है। इस दहन घाट पर साफ सफाई का अभाव तो है ही, साथ ही जिन स्थानों पर अंतिम संस्कार किए जाते हैं वहां के हालात ना पूछे तो ही काफी है। अब तो हालात इतने बदतर हो गए हैं कि दहन स्थानों पर करीब ढाई तीन फीट गहरा गड्ढा पड़ गया है। ऐसे में एक पार्थिव शरीर के दहन में जितनी लकड़ियां लगती हैं उतनी तो यह गड्ढा ही लील लेता है, जिससे इस महंगाई में अंतिम संस्कार करने हेतु करीब 12-15 मन लकड़ियां लेने को शोकाकुल परिवार मजबूर है। इस अनास्था की शिकायत नगर प्रशासन और उक्त घाट के ठेकेदारों को करने पर भी उनके कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही है और दहन स्थल का वह गड्ढा और भी बड़ा होते जा रहा है, जिस और शीघ्रता से ध्यान देना जरूरी है, क्योंकि किसी भी अंतिम संस्कार में शहर के गणमान्यों के साथ ही अन्य शहरों के लोग भी शामिल होते हैं और नगर प्रशासन के लचक कार्यप्रणाली को कोस दुखी मन से अपने परिजनों का अंतिम संस्कार कर नगर प्रशासन की इस नागवारा कार्यप्रणाली किरकिरी अनायास ही हो जाती है। नगरपालिका सामने के प्रशासक और उपविभागीय अधिकारी अतुल मेहत्रे से नगरवासियों द्वारा मांग की जा रही है कि इस विषय पर विशेष ध्यान देकर उक्त समस्या का शीघ्रता से निराकरण कर कम से कम अंतिम संस्कार हेतु उपयुक्त स्थान उपलब्ध कराएं। INBCN news के लिए सावनेर से संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।